जब भी guys आप यहाँ पर अपना phone अपने laptop में या फिर अपने PC में लगाते हैं guys तो आपको guys कुछ ऐसा दिखाई देता है तो यह क्यों दिखाई देता है से और से कैसे fix करना है बताऊंगा तो इस वीडियो को धियान से देखेगा और लास्ट एंग तक देखिए अगर आपने अपना phone चार्जिंग पर connect किया है तो यहाँ पर guys जो चार्जर है बहुत ही slow यहाँ पर काम कर रहा है आपका चार्जर इसलिए भी आपको ऐसा दिखाई देता है चार्जिंग कनेक्टेड device विया USB अब फिर अगर आपने अपना phone laptop में PC में लगाया है तब भी आपको ऐसा लिख कर आता है अगर चार्जिंग पर तो अगर आप लगाते हैं तो ऐसा लिख कर नहीं आना चाहिए तो आपको guys यहाँ पर सबसे पहले चार्जिंग का जो केबल होता है वो आपको देख देखना होगा अगर फिर भी आपको इसी प्रावलम आती है तो यहाँ पर आपको अपना जो केबल है वो आपको चेंज करके देखना होगा यह केबल की वजह से लो कनेक्शन की वजह से आपको ऐसा दिखाई देता है आपको इन स्टेप्स को कर लेना है फिर आपको अगर फिर भी अगसी problem आती है तो आपको गईज एक option आपको देख लेना होगा अगर अपने charging पर फोन लगाया है तो आपको 가는 you यहां पर ओना यह नहीं देख लेना है इसे देखने के लिए आपको क्या करना होगा simply यहां पर आपको क्या करना होगा आपको device care में चल जाना है आपको Samsung के phone में यहां पर आपको battery में जाना है यहां पर more battery settings यहां पर आपको दिखाई देगा तो इसके अंदर आपको चल जाना है जैसे आप जाएंगे तो यहां पर आपको दिखाई देगा fast charging इसको पर आपको click कर लेना है on कर लेना है जिससे गाइस यहां पर आपको ऐसी नोटिफिकिशन नहीं आएगी बलके फास्ट चार्जिंग लिखकर आएगा तो जिसे आपकी प्रावलम साल हो जाएगी तो मीड करता हूं गाइस आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो चाह लगा तो लाइग किजिए शेयर किजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना दे लिए थैंक्यू अर्माच